नमस्कार दोस्तों, मैं विक्रम आपका स्वागत करता हूं ht news में। और आखिर क्यों नाराज हैं पीएसपी के प्रवक्ता और समाजवादी चिंतक दीपक मिश्र, और क्या-क्या कह गए वो इस बयान में देखिए।
नमस्कार, मैं अमित आपका स्वागत करता हूं H T news dot co dot in में। आज हमारे साथ में हैं समाजवादी चिंतक एवं प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता दीपक मिश्र जी, और वो आज काफ़ी नाराज़ हैं। आइए पूछते हैं वो क्यों नाराज़गी क्या है, उन्हीं से पूछते हैं, बातचीत का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। बताइए मिश्र जी।
देखिए, मेरी नाराज़गी वैयक्तिक नहीं है। मैं आदरणीय नेताजी का जो अपमान हुआ है, सार्वजनिक रूप से जो अपमान हुआ है, और एक व्यक्ति हैं किरनमयनंदा, उम्र में बड़े हैं इसलिए नाम के आगे जी लगा देता हूं, उन्होंने कृतज्ञता की पराकाष्ठा को पार किया है। समाजवादियों की जो उदात्त परंपरा रही है बड़ों के सम्मान करने की, उसका अवमूल्यन किया है। आप बताइए, कल नेताजी से कह रहे हैं कि एक संदेश दे, तो वो वीडियो जारी हुआ है, और नेताजी कह रहे हैं कि सैफई में बहुत भीड़ है, मुझे वहाँ जाना है, और उसके बाद किस तरीके से वो अपमानजनक भाव भंगिमा में उनकी हंसी उड़ा रहे हैं। वो मुलायम सिंह यादव जिसकी मेधा और मेहनत के बल पर आज प्रत्येक समाजवादी की पहचान है, उसका इस तरीके से मजाक उड़ाया जाएगा। और ये पहली बार नहीं है, इसके पहले भी सार्वजनिक रूप से उन्होंने कहा था मुलायम सिंह यादव की क्या हैसियत है। अगर उसी समय वर्तमान सपा नेतृत्व भाई अखिलेश कार्रवाई कर देते तो आज यह हाल न होता। आज नेताजी को इस तरीके से अपमानजनक भावभंगिमा में उनकी खिल्ली उड़ाना, ये लोग समाजवाद के आंतरिक शत्रु हैं। आपको पता होगा मध्य प्रदेश में समाजवादी पार्टी कितनी सशक्त थी, तब सपा में हम भी थे। आदरणीय शिवपाल सिंह जी संघर्ष, रीढ़ बन के संघर्ष करते थे, कितनी मजबूत थी। आसाम में कितनी मजबूत थी, बंगाल में कितनी मजबूत थी। आज बंगाल, आसाम, मध्य प्रदेश में समाप्त प्राय है। ये सपा के उपाध्यक्ष हैं और सपा को दीमक की तरह से समाप्त कर रहे हैं। चूँकि अब मैं दल में नहीं हूँ इसलिए मुझसे सपा से कोई सहानुभूति नहीं है, लेकिन दुख इस बात का होता है कि समाजवाद की विचारधारा जिसका दावा सपा करती है, उसका इस तरीके से खुला उल्लंघन, उसका इस तरीके से मजाक उड़ाया जाएगा। तो मैं तो चाहता था कि व्यक्तिगत आलोचनाएं न करूं, व्यक्तिगत टिप्पणी न करूं, लेकिन कल किरणमय नंदा जी ने जो दृश्य दिखाया है उससे मन बड़ा व्यथित है, और व्यथित होना स्वाभाविक है। हम कैसे मुलायम सिंह यादव जी के इस अपमान को जो सार्वजनिक रूप से बार-बार किया जा रहा है चुपचाप देखते रहें।
इसलिए आज व्यथित मन की कराह से आपको अवगत कराने के लिए बुलाया है।
तो जैसे किरणमय नंदा समाजवादी पार्टी के अंतरिम शत्रु भी माने जाते हैं, तो क्या जो जन्मदिन में आ नहीं पाए उनको रोका गया, तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
देखिए, हमारा जो नेताजी के प्रति सम्मान है वो बंधन मुक्त सम्मान है, वह स्वार्थ पे केंद्रित सम्मान नहीं है। हम नेताजी को कहीं भी जाने से नहीं रोकते, न रोकेंगे, न कभी रोका है। नेताजी खुद कह रहे हैं कि मुझे सैफई जाना है, वहाँ बहुत भीड़ है, मुझे जाने दो, मुझे सैफई जाना है, वहाँ बहुत भीड़ है। नेताजी का लोक संस्कृति के प्रति जो प्रेम है किसी से छुपा है क्या? उन्होंने लोक क्रीड़ा के लिए जो उन्होंने जीवन दिया किसी से छुपा है क्या? इसके बावजूद भी घेर कर उन्हें जिस तरीके से किया गया, दुखद दृश्य है। और ऐसे दृश्य की चर्चा मुझे लगता है कि मन को ही पीड़ा देगा और पीड़ा सबको देगा, नेताजी के संघर्ष के साथियों को देगा, नेताजी के युवा समर्थकों को देगा। हमारे जैसे समर्थकों को देखा जिन्होंने नेताजी पे किताबें लिखी हैं। वो उस समय नहीं जब वो मुख्यमंत्री थे, जब वो मुख्यमंत्री थे तो किरणमय नंदा जी जैसे तमाम लोग पर्चा फर्चा उन पे लिखवाते थे। जब नेताजी मुख्यमंत्री नहीं थे उस पर मैंने किताब लिखी, लोहिया मुलायम और समाजवाद, लोहिया के लेनिन मुलायम सिंह। तो आज <clears throat> नेताजी का जो अपमान हुआ है वह समाजवादी विचारधारा और आंदोलन का एक दुखांत पटकथा है, जिसकी जितनी चर्चा, जितनी आलोचना की जाए कम है, और जिसकी जितनी कम चर्चा हो उतना ही अच्छा है। वो कहते हैं ना कि घर को आग लग गई घर के चिराग से। मुलायम सिंह की राजनीतिक हैसियत पर सवाल उनकी घोर विरोधियों ने भी कभी नहीं उठाया। अटल जी वैचारिक विरोधी थे नेताजी के, लेकिन कभी उनकी हैसियत पर सवाल नहीं खड़ा किया। और समाजवादी आंदोलन में भी जो लोग समाजवादी पार्टी में नहीं थे, श्रद्धेय रवि राय जैसे लोगों ने भी कभी मुलायम सिंह जी की प्रतिबद्धता पर सवाल नहीं खड़ा किया। और यह सवाल अगर किसी ने खड़ा किया तो भाई अखिलेश के चश्मे नूर किरणमय नंदा जी ने, जो विधायकी का चुनाव हार कर बंगाल की गलियों में दर दर मारे भटक रहे थे, कृपा कर दी नेताजी ने बुला लिया, आ जाओ, और राज्यसभा भेज दिया।
नई पीढ़ी के सामने क्या कृतज्ञता का सबक और कृतज्ञता की सीख देने का काम करेगा सपा नेतृत्व? तत्काल किरनमयनंदा को बर्खास्त करें, अन्यथा ये दिखावटी और सजावटी सम्मान दर्शाना बंद करते बड़ी छीछा लेदर हो रही है।
तो जैसे कि हर जन्मदिन में सैफई में नेताजी मनाते थे, इस बार नहीं पहुँच पाए, इससे कहीं ना कहीं नेताजी आहत भी हुए हैं, जिसके कारण वो अपने आप से बोल नहीं पा रहे हैं, असमंजस में हैं। इसके ऊपर क्या कहेंगे?
देखिए, नेताजी का हाथ होना स्वाभाविक है। कह रहे हैं मुझे जाने दो सैफई और नहीं जा पाए तो, लेकिन सारी स्थिति को स्पष्ट नेताजी स्वयं करेंगे और मैं भी आहत हूँ, और मैं ही नहीं, उनमें आस्था रखने वाला हर व्यक्ति आहत है। वो तो भला हो श्रद्धेय शिवपाल सिंह जी का और प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के सेनानियों का, जिनके नाते वो लोग जो नेताजी के बुलाने पर भी नहीं आते थे, वो लोग जो सार्वजनिक रूप से कहा करते थे नेताजी का नाम लेके कि उनकी हैसियत क्या है, वो हैसियत कहाँ है, ऐसे बोलते थे जो लोग, वो लोग भी जाकर दिखाने के लिए ही सही नेताजी संदेश दे दीजिए, संदेश दे दीजिए, लेकिन वो कहते हैं कि मन का भाव कब तक छुपेगा। आवरण हट गया और जैसे ही आवरण हटा, बात खुल के सामने आ गई। खिल्ली उड़ा रहे थे नेताजी का। क्या नेताजी खिल्ली उड़ाने की बस के व्यक्ति हैं? क्या नेताजी का सार्वजनिक अपमान होगा और समाजवादी चुप रहेंगे? यह समाजवादियों का इतिहास नहीं है। समाजवादी ध्वस्त होना कबूल करेंगे, लेकिन कृतज्ञ होना अपने माथे पे लिखाना पसंद नहीं करेंगे। ऐसे ये काम सिर्फ वही कर सकते हैं, किरनमयनंदा जी जैसे लोग ही कर सकते हैं। वाम मोर्चा में थे सपा छोड़कर, वाम मोर्चा हारी बंगाल में, आ गए किरनमयनंदा जी लखनऊ। जब सरकार थी हमारी, समाजवादियों की सरकार थी, वह सरकार थी जिसको सदैव शिवपाल सिंह जी, जनेश्वर जी और मोहन सिंह जी और हम जैसे लोगों ने पसीना बहा कर बनाया था, सतत संघर्ष करके बनाया था, उस समय की जालिम सरकार से पंजा लड़ा कर बनाया था। आ गए किरनमयनंदा जी। सात में से छः दिन यहाँ लखनऊ रहते थे, संडे में सिर्फ जाते थे बंगाल। अब आप पता कर लीजिए, तब हफ्ते में छः दिन यहाँ रहते थे, अब छः महीने में एक दिन भी रह जाए तो बहुत बड़ी बात है। आए, नेताजी को अपमानित किया और चल दिए।
धन्यवाद।
तो समाजवादी चिंतक और पीएसपी के प्रवक्ता दीपक मिश्र ने कहा कि किरणमय नंदा की जो हरकत है ये बेहद शर्मनाक है और किस तरह जी को नेताजी को अपमानित किया ये भी बिल्कुल शर्मनाक है। तो देखा किस तरह से जो कल नेताजी सैफई नहीं जा पाए, किस तरह से उनको रोका गया। नेताजी के जन्मदिन पर शिवपाल जी ने जो आयोजन किया था कुश्ती का, उसमें पहुंचने नहीं दिया किरणमय नंदा ने, और क्या-क्या कहा। और इसी के साथ एक बात और कहूँगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और फेसबुक पेज को भी लाइक करें ताकि फेसबुक पेज पर भी आपकी खबरें आप आसानी से पा सकें।